अंगूर कर खेती लगिन सब किस्म कर माटी बेस रहेल, मुदा झारखंड कर जे जलवायु है अंगूर लगिन प्रतिकूल जलवायु है, सेकर चलते बेस किस्म कर फर कम होयल और इकर में स्वादो नी होयल। उधर और करे खोजत ही तो ई सब गोइठ के ध्यान रखू कि इकर कौन उन्नत प्रभेद है। इकर लगिन उन्नत प्रभेद है Perlette, Thompson seedless, Pusa seedless और अनाबे शाही। प्रसार विधि इके कानियर लगायक है। इकर प्रसार विधि है बीजा या की कटिंग। इके कैसन बगीचा में लगायक है सेखो जाने है। इकर लगिन बगीचा का प्रकार रहे चाहिए। समभूई है तो चारकोनिया और आयताकार, और ढलुआ भूई है तो कंटूर विधि। इकर में दो तीन प्रणाली से पौधा मन के लगाल जाएला, उके ध्यान से सुनब। पौधा मनक मध्यकर दूरी 2.5 से 2.5 मीटर, ई है शीर्ष प्रणाली लगिन। इकर बादे है निफिन प्रणाली। ई प्रणाली में पौधा मनक मध्यकर दूरी 3 मीटर रहे चाहिए। और इकर आगे है कुंज प्रणाली। कुंज प्रणाली में रोरे के पौधा मनक दूरी रखे है 4 से 6 मीटर गुना 4 से 6 मीटर। तो देखो ई दो तीन प्रणाली से लगेल, इके ध्यान से सुन के लगा। गाढ़ा कोड़ेक और पौधा लगाकर बेरा कौन है। इकर पौधा के जनवरी से फरवरी कर बीच में लगाए देख चाहिए। गाढ़ा कर आकार कितना रखे के रोरे के, गाढ़ा कर आकार कितना रहे चाहिए सेखो ध्यान से सुनब। गाढ़ा कर आकार रहे चाहिए 60 सेंटीमीटर लंबाई, 60 सेंटीमीटर चौड़ाई और 60 सेंटीमीटर गहराई। यदि इसन राखब रोरे तो बढ़िया रही। गाढ़ा कोड़ के इकर में माइंदो भरे के है तो कैसन माइंद के डाले के है और कितना डाले के है। गोबर कर माइंद 8 से 10 किलोग्राम, SSP 1 kilogram, MOP 1.5 kilogram, करंज कर खरी 1 किलोग्राम और चूना 250 ग्राम। मिथाइल यदि रहे तो और बढ़िया। माइंद और उर्वरक। अब इकर में रोरे के उर्वरक और माइंद देख है तो देखो गोबर माइंद देख है 90 ग्राम, नेत्रजन 160 ग्राम, स्फुर 105 ग्राम। 5 बरिस तक माइंद कर मात्रा मन के समानुपात में बढ़ाते जाएं। अब इतना करल बादे इके पटायक है। इकर पटायक कर बेरा बेस बेरा है मार्च से मई तक। फर जखन बाढ़े लागेल तखन जरूरत मुताबिक इके पटाते रहे चाहिए। अब देखो इकर से उपज रोरे के कितना भेटाई। इतना करल पाछे इकर से रोरे के उपज प्रति पौधा 25 से 30 टन हेक्टर भेटाई। अब शुद्ध लाभ प्रति बरिश कितना भेटाई। अंगूर कर शुद्ध लाभ रोरे के मिली 50 से 60 हजार रुपए प्रति हेक्टर प्रति बरिस।